नमस्कार, मैं Pawan Kushwaha S W twenty four news channel के तमाम दर्शकों का स्वागत करता हूं हमारे खास कार्यक्रम विशेष में। आज हम आपको लेकर चलते हैं भगवान शिव से जुड़ी नगरी bakawa, जहां का कंकर कंकर शंकर बनने के लिए तैयार है। सनातन धर्म में भगवान शिव को देवों के देव महादेव कहा जाता है। हिन्दु धर्म के अनुसार भगवान ने सृष्टि का निर्माण किया है और इन्हीं में चंद कलाकारों को ईश्वर का ऐसा वरदान मिला है जो अपने हुनर और अपनी कलाकारी के चलते भगवान की मनमोहक आकृतियां गढ़ने में पीढ़ियों से लगे हैं।
माँ नर्मदा मध्य भारत की जीवनदायिनी नदी है, जिसका उद्गम मेकल पर्वत अमरकंटक से हुआ है। यह नदी अमरकंटक से निकलकर लगभग 1000 किलोमीटर का सफ़र तय करके खंबात की खाड़ी अरब सागर में जाकर मिलती है। नर्मदा नदी विश्व में दिव्य और रहस्यमयी नदी है। किंवदंतियों के अनुसार माँ नर्मदा ने भगवान शिव की तपस्या कर वरदान प्राप्त किया कि मैं पाप नाशिनी रहूं और मेरा हर पाषाण नर्मदेश्वर शिवलिंग के रूप में बिना प्राण प्रतिष्ठा के पूजित हो। विश्व भर के शिव मंदिरों में इस दिव्य नदी के नर्मदेश्वर शिवलिंग विराजमान हैं, लेकिन दूसरे पत्थर से बने शिवलिंगों की प्राण प्रतिष्ठा करना जरूरी होता है।
तो आइए हम आप सभी दर्शकों को लेकर चलते हैं एक ऐसे गांव जहां कई पीढ़ियों से नर्मदेश्वर शिवलिंग बनाने का कार्य किया जा रहा है। जी हाँ, खरगोन जिले का एक छोटा सा गांव bakawa, जो मां नर्मदा के तट पर बसा हुआ है। यहाँ लगभग हर चौथा घर कई पीढ़ियों से नर्मदेश्वर शिवलिंग तराशने का कार्य कर रहा है।
पापनाशिनी माता नर्मदा से निकाले गए पत्थरों को गुर्जर बाहुल्य इलाके के गांव bakawa के डेढ़ सौ परिवार के लोग दिन रात मेहनत कर पीढ़ियों से भगवान भोलेनाथ की आकृतियां गढ़ रहे हैं।
पौराणिक कथाओं के अनुसार माता नर्मदा को ऐसा वरदान मिला है कि नर्मदा से निकाले गए पत्थरों से बने शिवलिंग इतने पवित्र होते हैं कि इनको किसी भी शिवालय में विराजमान करने से पहले प्राण प्रतिष्ठा की भी आवश्यकता नहीं होती है। भारतवर्ष के इस छोटे से गांव bakawa के हुनरमंद कलाकारों को देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भी सम्मानित कर चुके हैं। ऐसी है भोलेनाथ की नगरी bakawa, जो बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ओमकारेश्वर से पचास किलोमीटर तो माता अहिल्या की नगरी महेश्वर से साठ किलोमीटर दूर है। तो ये थी हमारी खास खबर। ऐसी खास खबरों को लेकर हम आपसे मिलते रहेंगे। दीजिए इजाज़त। नमस्कार।